अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आप Hornbill के बारे में जानना चाहेंगे? तो हमारे साथ रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपके नॉलेज में इजाफा हो सके। अल्लाह ताला हमारा हामी नासिर हो। जी हाँ, Hornbill हेलमेट ब्रदर परिंदा, खौफनाक चोंच वाला परिंदा। Hornbill टूकान से मिलता जुलता परिंदा है, ताहम Hornbill टूकान से जिसामत में बड़ा होता है। इसकी चोंच भी टूकान की चोंच से बड़ी और मजबूत होती है। Hornbill इकसाम के लिहाज से एक से छः फुट लंबा, परों के फैलाव के एतबार से सौ ग्राम से तीन किलोग्राम तक वजनी होता है। मादा नर से छोटी होती है। Hornbill ज़्यादातर काले रंग में मिलता है, जिसमें अक्सर पीली या सब्ज धारियाँ देखी जा सकती हैं। Hornbill इकसाम के लिहाज से एक से छः फुट तक लंबा, परों के फैलाव के एतबार से सौ ग्राम से तीन किलोग्राम तक वजनी होता है। मादा नर से छोटी होती है। Hornbill ज़्यादातर काले रंग में मिलता है, जिसमें अक्सर पीली या सब्ज धारियाँ देखी जा सकती हैं। Hornbill का ताल्लुक हुदहुद के ख़ानदान से है। Hornbill अफ्रीका, एशिया के नीम इस्तिवाई जंगलात में पाया जाता है। इसकी साठ के करीब इकसाम मौजूद हैं। Hornbill की ख़ास निशानी, जी हाँ, Hornbill की सबसे ख़ास बात उसकी लंबी और मजबूत चोंच है। ये चोंच गाय के सींग से चूंकि मिलती जुलती है, इसलिए इसे Hornbill कहा जाता है, यानी सींग जैसी चोंच वाला। ये अनोखी चोंच पाँच इंच तक लंबी हो सकती है। ज़्यादातर इकसाम की चोंच पर एक टोपी नुमा साख्त मौजूद होती है, जो इसकी चोंच का ही हिस्सा होता है। Hornbill सब कुछ खा जाने वाला जानवर है। छोटी ज़बान होने की वजह से ये खुराक को निगल नहीं सकता। ये खुराक को चोंच से पकड़कर सर से झटका मारकर हलक में ले जाता है और फिर ये खुराक सीधी उसके मैदे में चली जाती है। Hornbill की ज़्यादातर इकसाम भी फल खाती हैं। बड़े इकसाम के Hornbill अपनी चोंच से बड़ी बड़ी छिपकलियाँ, चूहे, कीड़े बासानी शिकार कर लेती हैं। बड़ी और मजबूत चोंच को सहारा देने के लिए Hornbill की कुदरत ने परिंदों में सबसे मजबूत गर्दन अता की है। Hornbill की चोंच टूकान की तरह लचकदार और हल्की है। Hornbill इस चोंच से अपना दिफा करता है, घोंसला तामीर करता है और अपने परों में कंघी करता है। घोंसला और अंडे फरवरी से मई के दरमियानी हिस्से में इकसाम के लिहाज से छः से आठ अंडे देती है। नर और मादा दोनों किसी ऊंचे दरख्त की या चट्टान के सुराख में घोंसला तैयार करते हैं। ज़्यादातर Hornbill खुद बड़ी और बारबट नामी परिंदों के छोड़े हुए घोंसले इस्तेमाल करते हैं। अंडे देने के बाद नर घोंसले के रास्ते को मट्टी या फलों के छिलकों से बंद कर देता है। अब सिर्फ एक छोटा सा सुराख रह जाता है जिससे नर मादा को खुराक मुहैया करता है। Hornbill की चंद इकसाम: हेलमेट ब्रदर hornbill, helmeted born, helmeted hornbill. Hornbill की ये किस्म जजीरा नुमा मलाया, सुमात्रा, इंडोनेशिया और ब्रोनियो में मिलती है। तीन किलोग्राम वजनी इस Hornbill की टोपी नुमा साख्त ठोस हेलमेट जैसी होती है। इससे ये परिंदा अपने दुश्मनों पर ज़रब लगाता है। ये Hornbill गहरे स्याह रंग का होता है। इसके गहरे स्याह रंग के परों के सर, दुम और पेट सफ़ेद रंग के होते हैं। हेलमेट बरदार Hornbill तकरीबन चार फुट तक लंबा हो सकता है। ये Hornbill ज़्यादातर बरगद के दरख्तों पर रहता है और इनका फल खाता है। हेलमेट बरदार Hornbill की आवाज़ उल्लू की चीख जैसी मगर उससे तेज़ और मुसलसल होती है। ग्रेट Hornbill, अजीम Hornbill, इसे ग्रेट पाइड और ग्रेट इंडियन Hornbill भी कहा जाता है। ये Hornbill की सबसे बड़ी किस्म है जो भारत, भूटान, नेपाल और इंडोनेशिया के जज़ायर में मिलती है। अजीम Hornbill चार किलोग्राम तक वजनी और तकरीबन पाँच फुट तक लंबा हो सकता है। स्याह सफ़ेद पर पीली और सफ़ेद बड़ी चोंच और पीले रंग की टोपी या हेलमेट इसकी नुमायां खसूसियत है। अजीम Hornbill गिरोह की शक्ल में फलदार दरख्तों पर रहता है। ये फलों के साथ साथ कीड़े भी खाता है। दरख्तों में रहने वाले बंदर इसके दोस्त हैं। दोनों एक दूसरे को तंग किए बगैर खाते रहते हैं। गेंडा Hornbill, गेंडा Hornbill चौदह सौ मीटर बुलंद बारानी जंगलात का खास परिंदा है। गेंडा Hornbill बोर्नियो, सुमात्रा, जावा और मलेशिया के जंगलात में पाया जाता है। मलेशिया की रियासत सरावक में इसे कौमी परिंदे का दर्जा हासिल है। ये तकरीबन तीन फुट लंबा और ढाई किलोग्राम तक वजनी होता है। गहरा स्याह रंग, लंबी सफ़ेद दुम और नारंगी चोंच इसकी अहम निशानियां हैं। ये ज़्यादातर फल खाता है। ज़रूरत पड़ने पे ये कीड़े मकोड़े और छोटे परिंदे भी शिकार कर लेता है। मशरकी रंगारंग Hornbill, ये Hornbill बर्रेसगीर पाक, हिंद, जनूबी मशरकी एशिया ममालिक में पाया जाता है। ये Hornbill की एक छोटी किस्म है। रंगारंग Hornbill हमारे मुल्क के बारानी जंगलात, नीम बारानी जंगलात में भी देखा जा सकता है। ये सिर्फ आधा किलोग्राम वजनी और करीब करीबन दो फुट तक लंबा होता है। भेड़ा, अंजीरा और पीता की इस खुराक खुराक है। इनके साथ साथ ये टिड्डे, छिपकलियां, छोटे सांप और परिंदे भी खा लेता है। इसके पर स्याह रंग के होते हैं जिनमें सब्ज रंग की झलक भी नजर आती है। इसकी आवाज़ कौवे से मिलती जुलती है।
हिंदुस्तानी खाकसरी hornbill, indian grey hornbill, ये किस्म भी पाकिस्तान के कई इलाकों में पाई जाती है। खाकसरी hornbill 2000 फुट बुलंद जंगलात में मिलता है। सरमई पुश्त और दुम जैसी जिसके सिरे स्याह है, नोकदार टोपी इसकी खास निशानियां हैं। ये hornbill दो फुट तक लंबा और एक किलोग्राम तक वजनी होता है। ये ज़्यादातर फल खाता है। Hornbill के बच्चे 25 से 30 दिनों के अंदर अंडों से बच्चे निकल आते हैं। इस दौरान खुराक की जिम्मेदारी नर की होती है। जब बच्चे बड़े हो जाएं तो मादा या नर दोनों में से एक सुराख को तोड़ देता है और दोनों बच्चों को खुराक खिलाते हैं। तकरीबन दो माह बाद बच्चों के पर निकल आते हैं और वो आज़ादाना ज़िंदगी बसर करने लगते हैं। Hornbill की खौफनाक आवाज़, बड़ी चोंच, इसके ऊपर मौजूद टोपी नुमा साख्त की वजह से hornbill बड़ी ऊंची और अजीबो गरीब आवाज़ें निकालता है। इसकी आवाज़ बाज़ औक़ात कुत्ते के भौंकने जैसी होती है। दूसरे जानवरों से राब्ते के लिए hornbill की आवाज़ इंसानों के हंसने जैसी लगती है। ख़तरे के वक्त hornbill ज़ोरदार आवाज़ में चीखता है। बुलंद आवाज़ निकालने के लिए hornbill अपनी टोपी या हेलमेट में मौजूद हवा से मदद लेता है। जब मादा अंडों और बच्चों के साथ घोंसले में बंद होती है तो इसके पर तकरीबन झड़ जाते हैं और बाद में नए पर निकल आते हैं। Hornbill की परवाज़। Hornbill ज़्यादा परवाज़ करने वाला परिंदा नहीं, ये 40 फुट बुलंद ही परवाज़ कर सकता है और तकरीबन 25 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से कम अरसे के लिए उड़ लेता है। ये अपना ज़्यादातर वक्त दरख्तों में छुप कर गुजारता है। दूसरे जानवरों के साथ ताल्लुकात। अफ्रीका के जंगलों में hornbill इन दरख्तों के नज़दीक रहता है जिनके नीचे नियोले होते हैं। Hornbill नियोलों को इनके दुश्मनों से आगाह करने के लिए बुलंद आवाज़ें निकालता रहता है। इस तरह ये बंदरों के साथ साथ दरख्तों पर रहता है। इसके तोड़े हुए फल खा जाता है। बंदर इसे नुकसान नहीं पहुंचाते। Hornbill की खौफनाक चोंच इसे कई जानवरों से महफूज रखती है। दौरान परवाज़ इसे उल्लू और उकाब शिकार कर लेते हैं। इसका घोंसला बंद होने के बायस इसके अंडे और बच्चे महफूज रहते हैं। क्या आप जानते हैं कि hornbill को कभी पानी पीते नहीं देखा गया क्योंकि इसकी आबी ज़रूरियत खुराक से पूरी हो जाती है। Hornbill के जिस्म में दीगर परिंदों के बरक्स खासे बड़े गुर्दे होते हैं। Hornbill की नज़र कमज़ोर मगर सुनने की हिस्स बहुत ताकतवर होती है। इसकी ज़्यादातर अक़साम की आंखें सुर्ख रंग की होती हैं। Hornbill 40 साल तक जिंदा रह सकता है। घोंसला बनाने वक्त नर पर फड़फड़ा कर मादा को हदायत देता है।
Hornbill बड़ी चोंच वाला एक परिंदा है। बेज़ाहिर खौफनाक नजर आने वाला परिंदा हकीकत में खासा बेज़रर है। अपनी ख़ास चोंच से ये बड़े काम लेता है, मसलन शिकार पकड़ना, घोंसला बनाना और अपना दिफा करना। ज़्यादातर अक़साम की चोंच के ऊपर टोपी या हेलमेट नुमा सख्त नुमाया नजर आती है। अपनी इस टोपी में हवा की मदद से Hornbill बड़ी ऊंची और तेज़ रफ्तार आवाज़ें निकालता है। Hornbill की अब ज़्यादातर ज़िंदगी दरख्तों पे बसर होती है। ये बंदरों के साथ बड़े सलूक से दरख्तों के फल खाता रहता है। जी हाँ, ये था Hornbill. अगर आप मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मज़े मज़े से वीडियो देख सकें। अल्लाह ताला हमारा हामी नासिर हो।